नमस्कार दोस्तों जैस्षी क्रश्न आज मैं आपको दिखाने जा रही हूँ हमारे गुजरात अमदाबाद की उत्रायन इसके कुछ द्रश्च हैं देखिए जो मैंने कैप्चर किये हैं यहां के रोड के यहां की मार्केट के जहां पर धेल सारा सामान भी करा है आज आप दे देखेंगे बिल्कुल खाली और शुम्शान पड़ी दिखाई देखिए यह है कमिशनर कचेरी अमदाबाद की देखिए रोड बिल्कुल खाली है आम दिनों में आप यहां से निकल नहीं सकते हैं इतनी यहां पर भीड़ होती है लेकिन क्योंकि उत्रायने पब्लिक साब पतंग उडाने में लगी हुई है यहां पर दोस्तों आप देखेंगे मार्केट में यहां की जो मार्केट से वहां पर पब्लिक एक तरफ तो पतंग उडा रहे हैं एक तरफ तो लोग खरीदी कर रहे हैं अमदाबाद के तेवार दोस्तों देखने लाइक होते हैं यह ले यहां पर दान करते हैं ruth के दिल दोस्तों यहां पर भरफूर दान होता है और खाई भी जाती हैं छट पर चड़कर के दोस्तों लोगे सारी चीजे खाएंगे देखिए यहां की रोड आज यहां पर आपको कोई ज्यादा भीड़वार दिखाई नहीं देने वाली है क्योंकि पब्लिक कहां है सब छट पर है कहीं पर भी कोई भी तेवार मनाया जाता है दोस्तो सबसे ज़्यादा गुजरात अमदावाद की पब्लिक आप देखिए बहुत सी उत्सा से भरी हुई होती है हर तेवार में आपर फ्रान फुक दिये जाते हैं यह देखिए स्टोर लगे है पितनी फिर्किया भी करें यह देखिए दोस्तों यह मार्केट है लोग खरीदी कर रहे हैं चीत सामान लेने के लिए यह देखिए आपर फिर की रंगवाई जा रही है दोरी रंगवा करके फिर की तैयार करवाई जा रही है एक तरफ तो उत्रान मनाई जाती है एक तरफ उतनी ही मात्रा में खरीदी भी चलती रहती है देखिए जैसे जैसे पतंग खतम होत बहुत ही उत्सा से मनाते हैं आज के दिल लगभग लगभग पब्लिक आपको छट पर ही दिखाई देगी यह देखिया आपर फिर की भिक रही है जो मार्केट से आपर कैप से हैं विसल से हैं गोगल से हैं आज तो कितने ही गोगल से आज वियापारियों का बहुत ही अच्छा खासा धंदा हो जाने वाला है यह सारी खरीदी दोस्तों 15 दिन पहले से यहां का मार्केट ऐसा ही देखने के लिए मिलेगा आपको यह देखिए यह देखिए सारा का सारा मार्केट भरा हुआ है और पब्लिक उतनी ही उत्सा से खरीदी भी कर रही है और उत्राण मना रही है मैंने सोचा में आपको यहां की रोडों के यहां की कंडिशन देखिए यह है अमदावाद के रोड आज कितने शुम्शान यह जिसे कर्सू लगा हुआ हो आज रोड पर आपको कोई पब्लिक दिखाई देने वाली नहीं है जो स्टॉल्स लगें वही हैं ताकि पब्लिक सामान खरीटती रहे और बहुत अच्छे से उत्राण को एंजोय करती रहे देखिए आज के दिन या दान पुने का भी बहुत ही महत्वही यह छोटे छोटे बच्चे हैं देखिए छट पर चढ़े हुए हैं किते हैं खुश दिखाई दे रहे हैं पतंग उड़ा रहे हैं आज के दिन दोस्तों शनबात भी अवश्य ही लेना चाहिए आज के दिन शुरेदेव के दर्शन करना स्वास्त के लिए बहुत ही अच्छा होता है छोटे छोटे बच्चे देखिए जिने पतंग उड़ाना नहीं भी आता है सब छट पर दिखाई देंगे यह देखिए कितना चोटा सा बच्चा है इसकी मम्मी इसको लेकर के बैठी है मैं बहुत ही कम यह सिनल आज कैप्चर कर पाई हूँ लेकिन मैंने सोचा कि मैं आपको जरूर दिखाऊं जो कुछ भी आज मैं कैप्चर कर पा रही हूँ दिखिए यह त्यांके यूवक है, यूथ यहां है कितने खुश हैं, छट पर हैं अंज्योए कर रहे हैं उत्रायन को आज यहां की होटर्स भी सब के सब भरी हुई दिखाई देंगे उत्राइन एंजोई करने के बाद दोस्तों यह पब्लिक सब होटर गाने वाली यह खाने के लिए यह देखिए कितना छोटा सा बच्चा है इसकी ममी इसे हाई कहने को कह रही है देखिए यह है अमदावाद यह है गुजराद यहां के हर तेवार बहुत ही जीवनत होते हैं यहां के पब्लिक के अंदर उत्षा बहुत है यह देखिए यूबक चड़े उवे हैं पानी की टंक्यों के उपर भरपूर शोर बकोर है यहाँ पर इतना टेप बज रहा है इतनी नौईश हो रही है आज के दिन कोई भी इंसान आमने सामने खड़ा ओकर के बात नहीं कर सकता है इतना यहाँ नौईश होती है पूरा दिन कहां कट जाता है कुछ भी पता नहीं चलता है रात को यहां तुकल उड़ेंगी पूरा आकास में लगता है इसे दिये जल रहे हैं देखिए यह टेप बज रहे हैं यहां पर स्टीरियो बहुत ही शोर बकुर होता है यह देखिए सुमसान शड़के यह है हमारे अमदावाद हमारे गुजरात की उत्रायान उम्मीद करती हूँ आपको अच्छा लगा होगा जितना भी जो भी सीन में ले पा रही थी ले करके मैंने आपको दिखाने की कोशिश की है दोस्तों देखते रहिए खुश रहिए जैसी कृष्णा करते रहिए जैसी कृष्णा